Hello students, I am your educator. आज के वीडियो में हम class 6 के चैप्टर 5 को डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स, हमारे प्रीवियस वीडियो में हमने ट्रायंगल्स और क्वाड्रिलेटरल के बारे में डिस्कस किया था। आज के वीडियो में हम स्टूडेंट्स पॉलीगन्स को डिस्कस करेंगे। सो लेट्स स्टार्ट। पॉलीगन्स की डेफिनेशन देखते हैं स्टूडेंट्स। Polygon क्या होता है students? Simple closed curve made up of line segment. Simple closed curve जो सिर्फ लाइन सेगमेंट से बनी होती है वो हमारा क्या होता है स्टूडेंट्स? पॉलीगन्स होते हैं। ओके स्टूडेंट्स, अब क्या है, पॉलीगन्स कई टाइप के होते हैं। क्लासिफिकेशन ऑफ पॉलीगन्स साइड के अकॉर्डिंग, तो साइड के अकॉर्डिंग जो है polygons are named based on their sides. Sides के अकॉर्डिंग इनके नेम दिए हुए हैं स्टूडेंट्स। यहाँ पे क्या दिया, नंबर ऑफ साइड, और यहाँ पे क्या स्टूडेंट्स, नेम ऑफ Polygon. ऐसा Polygon जिसकी थ्री साइड हो, ऐसे Polygon को क्या बोलते हैं students? Triangle. Tri means three, angle means angle, जिसमें थ्री एंगल होते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, ऐसा ट्राइंगल क्या होता है स्टूडेंट्स, जिसकी थ्री साइड्स होती हैं, जैसे ए बी सी, ये क्या है हमारा ट्राइंगल, कितनी साइड है इसकी, वन टू थ्री, तो ये हमारा क्या है, ट्राइंगल। जब फोर साइड होती हैं स्टूडेंट्स, ऐसे Polygon को क्या बोलते हैं, क्वाड्रिलेटरल। क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, क्वाड्रिलेटरल। जैसे A B C D A, ये हमारा क्या है, एक क्वाड्रिलेटरल है, इसकी फोर साइड है, वन टू थ्री फोर, और ये क्लोज्ड फिगर है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हमारा जब फाइव साइड होती हैं तो ऐसे Polygon को क्या बोलते हैं students, pentagon. Penta means five, जिसकी फाइव साइड हो। इसकी शेप कैसे हो सकती है स्टूडेंट्स, ये देखिए, जैसे A B C D E A. तो देखिए स्टूडेंट्स कितनी साइड है इसमें, one two three four five, five side है, तो ये हमारा क्या होता है स्टूडेंट्स, कौन सा Polygon होता है, पेंटागन। जिसकी सिक्स साइड होती हैं, ऐसे Polygon को क्या बोलते हैं students, hexagon. Hexa means six side. तो देखिए स्टूडेंट्स, जैसे ये हमारा एक Polygon है, कितनी साइड है इसकी, one two three four five six, तो ये हमारा क्या है स्टूडेंट्स, एक हेक्सागोन है। जिसकी सेवन साइड होती है स्टूडेंट्स, ऐसे Polygon को क्या बोलते हैं, हेप्टागोन। एट साइड वाले Polygon को क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, ऑक्टागोन। नाइन साइड के Polygon को बोलते हैं नैनागोन, और टेन साइड के Polygon को बोलते हैं डेकागोन। ओके स्टूडेंट्स, जैसे यहाँ पे हमने ऑक्टागोन की और, अ, शेप बना रखी है, जैसे इसमें कितने साइड हैं, one two three four five six seven eight, तो ये हमारा कौन सा फिगर है स्टूडेंट्स, ऑक्टागन। ओके स्टूडेंट्स, ऐसे ही आप सारे फिगर्स को ड्रॉ कर सकते हैं। अब हम स्टूडेंट्स एक्सरसाइज 5.8 को डिस्कस करेंगे। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, examine whether the following are polygons, if any one among them is not, say why. आपको बताना है स्टूडेंट्स, ये जो फिगर दे रखे हैं ये Polygon है या नहीं है।
If any one among them is not, अगर इनमें से कोई Polygon नहीं है तो से वाई बताना है, इसका रीजन बताना है स्टूडेंट्स के वो Polygon क्यों नहीं है। तो हमारा फर्स्ट फिगर है स्टूडेंट्स Polygon. पहले Polygon की डेफिनेशन देखते हैं स्टूडेंट्स। Polygon क्या होता है हमारा? Simple closed curve made up of line segment, जो सिर्फ लाइन सेगमेंट से बना होता है, ऐसा क्लोज्ड फिगर होता है। तो देखिए स्टूडेंट्स हमारा फर्स्ट ए पार्ट है हमारा, ये फिगर हमें दे रखा है। तो देखिए स्टूडेंट्स आपको देखने से ही पता चल रहा है ये हमारा क्लोज्ड फिगर नहीं है, क्लोज्ड फिगर नहीं है तो ये हमारा Polygon नहीं है। तो स्टूडेंट्स ये हमारा Polygon नहीं बनेगा। तो आपको अब क्या बताना है स्टूडेंट्स, इसका रीजन बताना है क्यों नहीं है। This is not a closed figure, so this is not a polygon. तो आप ऐसे आंसर दे सकते हैं students, this is not a closed figure so not a polygon. Okay students, now second figure हमारा, देखिए स्टूडेंट्स ये हमारा क्लोज्ड फिगर है और सारा हमारा लाइन सेगमेंट से बना हुआ है, तो ये हमारा क्या है स्टूडेंट्स, एक Polygon है। क्या ये हमारा Polygon है? नो स्टूडेंट्स, ये तो कर्व है, क्लोज्ड कर्व है, ये लाइन सेगमेंट से नहीं बना है, so this is not a polygon. ऐसे स्टूडेंट्स ये दो साइड तो हमारी लाइन सेगमेंट है, बट ये हमारी कर्व है, ये हमारी लाइन सेगमेंट नहीं है, तो ये भी हमारा Polygon नहीं है। तो ये भी हमारा Polygon नहीं है, ये भी नहीं है और ये भी नहीं है, सिर्फ ये हमारा Polygon है। इसके लिए क्या रीजन देंगे स्टूडेंट्स, सी और डी पार्ट के लिए हम not polygons, they are not made up of line segment, क्योंकि ये लाइन सेगमेंट से नहीं बने हैं। Okay students, now question number 2, name each polygon. ये जो हमें Polygon दे रखे हैं स्टूडेंट्स, इनके हमें नेम बताने हैं। तो नेम बताने के लिए हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, इनकी साइड को काउंट करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स इसकी में कितनी साइड है, 1 2 3 4। तो 4 साइड के Polygon को क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स हम, क्वाड्रिलेटरल। तो ये हमारा क्या है स्टूडेंट्स, क्वाड्रिलेटरल, अ क्वाड्रिलेटरल। सेकंड हमारा पार्ट है स्टूडेंट्स, बी पार्ट हमारा, ये देखिए ये शेप कौन से स्टूडेंट्स, एक ट्रायंगल है, तो हम क्या लिखेंगे, एक ट्रायंगल। नेक्स्ट हमारा क्या है स्टूडेंट्स, कौन सा फिगर है ये, कितनी साइड है इसकी साइड को काउंट करते हैं, 1 2 3 4 5, 5 साइड का Polygon है ये, तो 5 साइड के Polygon को क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, पेंटागन। सो ये हमारा क्या बनेगा स्टूडेंट्स, पेंटागन। और डी हमारा पार्ट क्या है स्टूडेंट्स, देखिए इस फिगर को देखते हैं, इसकी भी साइड को काउंट करते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8, इसकी 8 साइड है स्टूडेंट्स, तो 8 साइड के Polygon को क्या बोलते हैं स्टूडेंट्स, ऑक्टागन। सो ये हमारा क्या बनेगा students, octagon. Okay students, triangle. हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है students, draw, draw a rough sketch of octagon, use squared paper if you wish, draw a rectangle by joining exactly 4 of vertices of octagon. Octagon की 4 vertices को ज्वाइन करके आपको क्या बनाना है स्टूडेंट्स, एक आपको रेक्टेंगल बनाना है।
सो, देखिए स्टूडेंट्स ये हमारा एक ऑक्टागन है क्योंकि इसकी एट साइड है। One two three four five six seven eight तो ऑक्टागन है। इसके फोर वर्टिसेस ले लिए हमने जी एच और डी सी इनको हमने मिला दिया तो ये हमारा कौन सा फिगर बन गया स्टूडेंट्स ये हमारा कौन सा फिगर बन गया? ये हमारा एक रेक्टेंगल बन गया। और क्या कर सकते हैं आप स्टूडेंट्स आप इनको एफ़ को और ए को भी मिला सकते हैं। एफ़ को और ए को मिलाएँगे और स्टूडेंट्स ई को और बी को मिलाएँगे। तो आप ऐसे भी ये एक हमारा क्या बन जाएगा स्टूडेंट्स यहाँ पे एक रेक्टेंगल बन जाएगा। तो आप ये भी एक रेक्टेंगल बना सकते हैं स्टूडेंट्स और ये भी एक रेक्टेंगल बना सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है students A diagonal is a line segment that joins any two vertices of a polygon and is not a side of polygon. Draw a rough sketch of pentagon and draw its diagonal. क्या बताना है students diagonal is a line segment जो डायगोनल होता है, एक ऐसा लाइन सेगमेंट होता है that joins any two vertices दो, जो दो वर्टिसेस को ज्वाइन करता है ऑफ़ Polygon Polygon की दो वर्टिसेस को ज्वाइन करने से हमारा क्या बनता है स्टूडेंट्स डायगोनल बनता है and is not a side of polygon और जो हमने वर्टिसेस को ज्वाइन किया वो क्या नहीं होनी चाहिए स्टूडेंट्स Polygon की साइड नहीं होनी चाहिए। Draw a rough sketch of pentagon फिर आपको क्या बताना है स्टूडेंट्स एक पेंटागोन को ड्रॉ करना है और इसके डायगोनल्स को बताना है कि कौन कौन से इसके डायगोनल्स बनेंगे। सो, देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पर हमने एक पेंटागोन को ड्रॉ किया है। इसकी कितनी साइड है? One two three four five five side है। अब इसके डायगोनल्स को बताना है स्टूडेंट्स तो देखिए स्टूडेंट्स ए और सी को मैच कर देंगे। ये हमारा डायगोनल बनेगा। कौन सा? ए सी और क्या बनेगा? लाइन सेगमेंट ए सी और क्या बनेगा स्टूडेंट्स इसका डायगोनल ए डी ये भी हमारा एक डायगोनल बनेगा ए डी ओके स्टूडेंट्स और कौन सा डायगोनल बनेगा स्टूडेंट्स अब बी को मैच करते हैं। बी डी और बी ई को मैच करते हैं। तो बी डी और बी ई ये भी हमारे डायगोनल बनेंगे। बी डी और बी ई अब सी को मैच करते हैं स्टूडेंट्स सी ई और सी ए ये भी हमारे डायगोनल बनेंगे। सी ई और सी ए ये भी हमारे डायगोनल्स बनेंगे। सो स्टूडेंट्स हमारे डायगोनल कौन कौन से बनेंगे students A C A D B D B E और सी ई ये हमारे क्या बनेंगे students diagonals one two three four और ये फाइव ये सभी हमारे क्या बनेंगे स्टूडेंट्स डायगोनल्स ऑफ़ पेंटागोन।
सो स्टूडेंट्स ये हमारी एक्सरसाइज 5.8 कंप्लीट हो गई। That's all for today. If you like my content please like share and subscribe my channel and press the bell icon for notification of my upcoming videos. Thank you. अब हम क्वेश्चन नंबर थ्री को डिस्कस करते हैं students. Draw a rough sketch of regular hexagon connecting any three of its vertices. Draw a triangle, identify the type of triangle you have drawn. इसमें इस क्वेश्चन में क्या स्टूडेंट्स, एक आपको रफ स्केच बनाना है रेगुलर हेक्सागोन का। रेगुलर कौन सी शेप होती है स्टूडेंट, जिसकी लाइन सेगमेंट ऑल साइड जितनी भी साइड होती है वो इक्वल लेंथ की होती है। और hexagon means hexa means six, जो सिक्स जो हमारा लाइन सेगमेंट का क्लोज्ड फिगर होता है वो हमारा हेक्सागोन होता है। तो आपको एक रेगुलर हेक्सागोन ड्रॉ करना है। उसके बाद क्या करना है students, connecting any three of its vertices, इसकी थ्री वर्टिसेस, कोई भी थ्री वर्टिसेस को ज्वाइन करना है। ड्रॉ ट्रायंगल, फिर आपको एक ट्रायंगल ड्रॉ करना है। Identify the type of triangle you have drawn, फिर आपको बताना है स्टूडेंट्स जो ये ट्रायंगल ड्रॉ होगा ये हमारा किस टाइप का ट्रायंगल बनेगा। Okay students, let's do. So देखिए स्टूडेंट्स, ये हमारा एक रेगुलर हेक्सागोन है। हेक्सागोन कैसे स्टूडेंट्स, इसकी सिक्स लाइन सेगमेंट से मिलकर बनाइए, one two three four five six. फिर क्या करना है स्टूडेंट्स, इसके जो कोई भी थ्री वर्टिसेस को आपको ज्वाइन करना है। तो देखिए स्टूडेंट्स, अगर हम ए बी और एफ को ज्वाइन करते हैं तो देखिए स्टूडेंट्स ये हमारा एक ट्रायंगल बनता है ए बी एफ। आपको बताना है स्टूडेंट्स जैसे ये किस टाइप का ट्रायंगल, कौन से टाइप का ट्रायंगल बनेगा। तो देखिए स्टूडेंट्स ये रेगुलर हेक्सागोन है तो इसकी सारी साइड्स इक्वल लेंथ की आएंगी, यानी ये साइड इसके इक्वल होगी। लेकिन स्टूडेंट्स देखिए ये इसका ये जो थर्ड साइड है ये हमारी लॉन्ग है, तो ये दोनों साइड इक्वल है और ये साइड डिफरेंट लेंथ की है। तो ऐसा फिगर, ऐसा ट्रायंगल हमारा कौन सा बनता है स्टूडेंट्स, आइसोसेलेस ट्रायंगल। सो ये हमारा कौन सा ट्रायंगल बनेगा स्टूडेंट्स, आइसोसेलेस ट्रायंगल। ऐसे ही अगर आप बी और डी को ज्वाइन कर देंगे स्टूडेंट्स तो हमारा एक ट्रायंगल बन जाएगा B C D. Okay students, और देखिए इसमें भी बी सी इक्वल टू आएगी हमारे डी सी के, क्योंकि ये जो हमारा हेक्सागोन है इसकी सारे लाइन सेगमेंट्स की लेंथ इक्वल है। A B equal to B C equal to C D equal to D E equal to E F equal to E E F A. तो स्टूडेंट्स इसमें B C equal to C D बनेगा, तो जितने लेंथ इसकी है बी सी लाइन सेगमेंट की उतनी लेंथ सी डी की बनेगी। और देखिए स्टूडेंट्स ये हमारी डिफरेंट, डिफरेंट लेंथ बनेगी, तो ये भी हमारा क्या बनेगा स्टूडेंट्स, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल। ऐसे ही देखिए स्टूडेंट्स आप इन दो को भी ज्वाइन कर सकते हैं, एफ और डी को, तो ये हमारा ट्रायंगल बन जाएगा ई एफ डी। ये हमारा एक ट्रायंगल बनेगा, इसमें भी ये side E F equal to E D के हो जाएगी, लेकिन ये हमारी लॉन्ग साइड बन जाएगी, ये डिफरेंट लेंथ बनेगी, तो ये भी हमारा एक आइसोसेलेस ट्रायंगल होगा। ऐसे ही आप इन पॉइंट्स को भी ज्वाइन करके एक ट्रायंगल बना सकते हैं स्टूडेंट्स। तो ये जो हमारे ट्रायंगल बने हैं, आपको सिर्फ एक, एक ट्रायंगल लेके बताना है स्टूडेंट्स, तो आप ये ट्रायंगल भी ले सकते हैं। तो आप इसका नाम क्या दोगे, isosceles triangle. I hope students आपको सारे क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे। If you like my content please like, share and subscribe my channel and press the bell icon for notifications of my upcoming videos. Thank you.